नमस्कार दोस्तों, UPSC AKHADA में आपका स्वागत है। दोस्तों, अपनी पहली वीडियोस में हम General Studies 1, 2 और 3 उनका syllabus याद कर चुके हैं। इस वीडियो में हम General Studies Paper 4 Mains का syllabus देखेंगे और क्या अप्रोच होनी चाहिए हमारी पेपर 4 को डील करने के लिए वो देखेंगे। इस वीडियो में मैं आपको एक ट्रिक भी बताऊंगा कि कैसे आपको General Studies Paper 4 जो ETHICS का पेपर है उसका syllabus आपको याद करना चाहिए। तो आओ दोस्तों स्टार्ट करते हैं General Studies Paper 4 Mains ETHICS का। तो इसमें जनरली देखा गया है कि हमें लगता है कि जो syllabus को अगर आप देखोगे तो आपको ईजिली लगेगा कि आपको सारी चीज़ें आती है, ठीक है, लेकिन जब आप आंसर लिखने जाते हो तब आपको काफ़ी डिफिकल्टी होती है आंसर लिखने में, ठीक है। तो इसमें क्या होता है, we feel that we know the topics and it's easy, but while we write the answers students find difficulty. तो इसके लिए हमें क्या करना चाहिए, इसके लिए मैं आपको कहूँगा कि जो भी आपके syllabus के जो टॉपिक्स हैं, ठीक है, उनको आप अच्छे से प्रिपेयर करें, उनकी डेफिनेशंस के notes बनाएं और साथ-साथ EXAMPLES एडवांस भी अपनी एक नोटबुक बना लें, ताकि जब भी आप आंसर राइटिंग करने जाएं तो आपके पास रेडी, रेडीमेड क्या हो, आपका आंसर तैयार हो, ठीक है। हालांकि मैं ये नहीं कहता बिल्कुल आपको वैसा का वैसा आंसर लिखना है, वो डिपेंड करेगा क्वेश्चन क्या पूछा गया है, लेकिन आपके पास ETHICS में अगर कुछ मटेरियल तैयार होगा, एग्जाम्पल और डेफिनेशन, तो आपका आंसर जो होगा वो स्ट्रक्चर्ड होगा, ठीक है। इसलिए आपको क्या करना है, आपको EXAMPLES और डेफिनेशंस एडवांस में प्रिपेयर करनी है इस पेपर के लिए, और साथ-साथ आपको आंसर राइटिंग प्रैक्टिस करनी है, क्योंकि आपके पास काफ़ी ज़्यादा थॉट्स होंगे इस एग्जाम में कि आप ये भी लिख सकते हो और वो भी, ठीक है, लेकिन आपको ऑर्गेनाइज करना है अपना थॉट्स और क्या डिमांड है क्वेश्चन की, उसके हिसाब से रेलिवेंट एक्सप्लेनेशन और EXAMPLES देने हैं। इसीलिए आप इसके लिए आंसर राइटिंग प्रैक्टिस भी काफ़ी करें इस पेपर के लिए। उसके बाद मैं आपको बताता हूँ कि try to give real life examples in answers. तो आपके मोस्टली सिचुएशन बेस्ड क्वेश्चन होते हैं इसमें, और कई बार कुछ कोट्स को एक्सप्लेन करना होता है। उसमें अगर आपने कोई रियल लाइफ में कोई एथिकल काम किया है, ठीक है, या आपने कोई काम देखा है, तो उसको आप अगर कोट करेंगे तो वो आपको ज़्यादा मार्क्स, मार्क्स फैच करेगा। उसके बाद आपके notes बनाने का एक तरीका और होता है इस पेपर में कि note down the examples of ethical behaviour and actions from the newspaper और करंट इवेंट्स। तो CURRENT AFFAIRS में जब भी आप पढ़ें तो ये जरूर देखें कोई एग्जाम्पल, ठीक है, या कोई केस स्टडी ऐसी है जो एथिकल बिहेवियर शो कर रही है, तो उसको आप नोट डाउन कर लें ताकि वो आप बाद में कहीं अपने आंसर्स में कोट कर सके। तो ये तो होगी हमारी जनरल अप्रोच पेपर 4 के लिए। अब हम देखेंगे इसका syllabus क्या है। तो syllabus बात करें ETHICS, INTEGRITY और APTITUDE, जो पेपर 4 है General Studies का, उसमें जो पहली यूनिट है वो आपकी ETHICS एंड ह्यूमन इंटरफेस। इसके अंदर आपको क्या पढ़ना है, essence, determinants and consequence of ethics in human action, ठीक है। तो उसका क्या एसेंस है ETHICS का, क्या इसके डिटर्मिनेंट्स है और क्या कॉन्सिक्वेंसेज होंगे ETHICS के अगर ह्यूमन एक्शन में ETHICS होगा, तो ये आपको पढ़ना है। फिर डिफरेंट डायमेंशंस ऑफ ETHICS, जैसे कि environmental ethics, bio ethics, media ethics, तो डिफरेंट डायमेंशंस के ETHICS की। Ethics in private and public relationship, ठीक है, पब्लिक और प्राइवेट रिलेशनशिप में ETHICS. उसके बाद अगर आप देखें जनरली इस यूनिट में आपको क्या पढ़ना है, एक बेसिक्स आप बेसिक आइडिया होना चाहिए आपको ETHICS के बारे में, ठीक है, मोरालिटी के बारे में, वैल्यूज़ के बारे में, और एंड वर्सेस मीन, ये भी आपको पता होना चाहिए कि एंड जरूरी है या मीन्स जरूरी है, ठीक है, किस सिचुएशन में एंड इंपॉर्टेंट है, किस में मीन्स जरूरी है। ETHICS वर्सेस लॉ, ETHICS ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, लॉ ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, या कैसे इनमें एक मीडिएशन हो, ठीक है। तो ethics versus law, resolving dilemmas in public and private life, अपनी पब्लिक लाइफ में और अपनी प्राइवेट लाइफ में कैसे जो डायलेमाज आते हैं उनको कैसे रिजॉल्व करना है। तो इस यूनिट में आपको ये सब चीज़ों का आइडिया होना चाहिए। इसमें आप क्या करें कि learn examples from different fields where ethical behaviour is shown and this can be used in answers relating to this portion of the syllabus. तो डिफरेंट डिफरेंट फील्ड्स में जब भी कोई एथिकल EXAMPLES हैं तो मैंने आपको पहले बताया था, उसको आप नोट डाउन कर लो, तो आप देखोगे जो इस यूनिट से जो क्वेश्चन आते हैं ना उनमें आप वो EXAMPLES कहीं ना कहीं कोट कर पाओगे। उसके बाद अगली यूनिट आपकी ह्यूमन वैल्यूज़। इसमें क्या होता है कि ह्यूमन वैल्यूज़ में lessons from the lives and teachings of great leaders, reformers and administrators, जो बड़े बड़े लीडर्स हैं, ठीक है, रिफॉर्मर्स और एडमिनिस्ट्रेटर्स हैं, इनकी लाइफ से जो लेसन सीखा है, ठीक है, उनसे कुछ ह्यूमन वैल्यूज़ डेवलप होती है, तो वो सब आपको पढ़नी है। तो इसमें डिफरेंट लीडर्स वैसे तो बहुत सारे हैं, लेकिन कुछ फेमस लीडर्स हैं, ठीक है, उनके आप जो लीडर्स हैं, रिफॉर्मर्स हैं, उनकी कोट्स होती है, वो आप अच्छे से देख लें, ठीक है। थ्योरीज, उन्होंने कोई थ्योरी दी हो तो उनके कोई आइडियाज़, मेजर आइडियाज़ है जो सोसाइटी में एक पॉजिटिव चेंज लेके आएंगे, एक एथिकल चेंज लेके आएंगे, ठीक है। जैसे महात्मा गांधी जी हो गए, विवेकानंद हो गए, चाणक्य, अब्राहम लिंकन, तो इनके जो आइडियाज़ हैं, इनकी जो कोट्स हैं, इन पे आप फोकस रखें और क्या इनकी टीचिंग्स हमें सिखाती है, क्या एथिकल बिहेवियर सिखाती है हमें। उसके बाद role of family, society and educational institutions in inculcating values. इस पेपर में मोस्टली आपको देखना वैल्यूज़, ETHICS, इसके बारे में बात होगी। तो किसी तरह भी आपके अंदर वैल्यूज़ आई हैं जो, तो डिफरेंट डिफरेंट सोर्सेज चाहिए, तो उसका एक सोर्स है फैमिली, सोसाइटी और एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन। तो इनका क्या रोल है किसी भी पर्सन में एथिकल वैल्यूज़ इनकलकेट करने के लिए, ठीक है। तो इसमें आपको क्या देखना है कि क्या गुड और bad values one can learn from the family and society, और कैसे हम एक सिटीजन के अंदर गुड वैल्यूज़ इम्बाइब करा सकते हैं। तो ये सब चीज़ें आपको पता होनी चाहिए इसके अंदर। उसके बाद अगली यूनिट है ATTITUDE की। तो ATTITUDE का कंटेंट, स्ट्रक्चर, फंक्शन, ये थ्योरी का पार्ट ATTITUDE का, ठीक है। उसके बाद एप्लीकेशन में क्या है कि ATTITUDE का मतलब होता है कि आप कैसे किसी सिचुएशन में रिस्पॉन्ड करोगे, ठीक है। तो its influence and relation with the thought and behaviour, तो ATTITUDE का क्या इन्फ्लुएंस है, ठीक है, और क्या रिलेशन है उसका थॉट और बिहेवियर के साथ। उसके बाद आपको मॉरल और पॉलिटिकल एटीट्यूड्स के बारे में पता होना चाहिए, फिर सोशल इन्फ्लुएंस और परसुएशन। तो ये सब चीज़ें आपको पढ़नी है ATTITUDE के अंदर। उसके बाद aptitude and foundational values of civil service. तो CIVIL SERVICES के लिए क्या APTITUDE रिक्वायर्ड है और क्या उनकी फाउंडेशन वैल्यूज हैं, जैसे कि integrity, impartiality and non partisanship, objectivity, dedication to public service, empathy, Tolerance and compassion towards the weaker sections. तो ये सब चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। इसमें क्या करना है, आपको जितने भी टर्म्स हैं इनका मतलब आप समझो, ठीक है, उनका मतलब समझ के इनका सिग्निफिकेंस, ठीक है, and make notes of the definitions and example. तो जितने भी टर्म्स हैं इनका सिग्निफिकेंस क्या है सिविल सर्विस के लिए, सिविल सर्वेंट्स के लिए, ठीक है। तो इनके डेफिनेशंस के आप notes बना लो, उनसे रेलिवेंट EXAMPLES कि कहाँ किसी ने INTEGRITY शो की है किसी सिविल सर्वेंट ने, आपने कभी कहीं INTEGRITY शो की हो तो, तो वो EXAMPLES नोट डाउन कर लो ताकि क्वेश्चन इनसे रिलेटेड आए तो आप आराम से कोट कर पाओ उन EXAMPLES को। फिर इसमें आपको क्या पढ़ना है कि importance and relevance of ethical behaviour for a civil servant. एक सिविल सर्वेंट के लिए क्या इंपॉर्टेंस है एथिकल बिहेवियर की। अगली यूनिट है आपकी EMOTIONAL INTELLIGENCE. तो EMOTIONAL INTELLIGENCE के कॉन्सेप्ट्स आपको पता होना चाहिए, ठीक है, and their utilities and application in administration and governance. और EMOTIONAL INTELLIGENCE अगर सिविल सर्वेंट होगा तो क्या उसकी एप्लीकेशन होगी गवर्नेंस के अंदर, ठीक है। तो क्या आपको EMOTIONAL INTELLIGENCE की क्या होना चाहिए, कंसेप्ट पता होना चाहिए और उनकी यूटिलिटीज और application in administration and governance. देखो एप्लीकेशन की बात करें तो जो EMOTIONAL INTELLIGENCE से क्या होता है, टीम बिल्डिंग होती है, ठीक है, सेल्फ मैनेजमेंट कर पाएगा वो अगर इमोशनल इंटेलिजेंट है तो, और कन्फ्लिक्ट रिजोल्यूशन भी ईजिली हो जाता है EMOTIONAL INTELLIGENCE से। उसके बाद आपको देखना है contributions of moral thinkers and philosophers from India and the world. तो डिफरेंट जो भी आपके देखो मॉरल थिंकर्स हैं, फिलोसफर्स हैं, जैसे प्लेटो हो गया, सोक्रेटिस हो गए, चाणक्य भी अपने आप में फिलोसफर है, ठीक है। तो इंडिया और वर्ल्ड से जो उनका क्या कंट्रीब्यूशन रहा, उन्होंने क्या कंट्रीब्यूट किया, तो उनकी डिफरेंट कोट्स होती है, उनको आप समझो, ठीक है, उनको एक्सपेंड करना सीखो कि क्वेश्चन आता है कोट दे देंगे आपको, उसको आपको एक्सप्लेन करना होगा, तो उसको एक्सपेंड करना सीखो, ठीक है। और उससे रिलेटेड कोई एग्जाम्पल हो उस कोट से जो रिलेट कर रहा हूँ वो भी आप कोट कर सकते हो ताकि उस कोट को और सिंप्लीफाई कर सको या इलुसिडेट कर सको, ठीक है। तो understand their philosophies and ideas and how it benefited society. तो जो मेजर मेजर मॉरल थिंकर्स हैं या फिलोसफर, उनकी आइडियाज समझो, फिलोसफी समझो और कैसे उन्होंने सोसाइटी को बेनिफिट किया, ये आपको पता होना चाहिए। उसके बाद हमारी एट्थ यूनिट है वो है पब्लिक या civil service values and ethics in public administration. तो CIVIL SERVICES वैल्यूज, ठीक है, उनका क्या और ये है ना, and ethics in public administration, public administration के ETHICS, तो इसमें क्या स्टेटस और क्या प्रॉब्लम्स है इसकी, ठीक है। Ethical concerns and dilemmas in government and private institution, क्या डायलेमाज आते हैं गवर्नमेंट और प्राइवेट इंस्टीट्यूशन में। Laws, rules, regulations and conscience as a source of ethical guidance. उसके बाद अकाउंटेबिलिटी एंड एथिकल गवर्नेंस। उसके बाद हमें देखना है strengthening of ethical and moral values in governance, और फिर ethical issues in international relation and funding. तो डोमेस्टिक के साथ फिर बाद में एथिकल इश्यूज देखना है इंटरनेशनल रिलेशन और फंडिंग में भी, और फिर कॉर्पोरेट गवर्नेंस के बारे में पढ़ना है। तो ये जो एट्थ यूनिट है इसमें मोस्टली आपको क्या करना है कि वो सारे स्टेप्स या वो सारी एथिकल वैल्यूज, ठीक है, जो आपकी गवर्नेंस को, गवर्नेंस का जो प्रोसेस है उसको एथिकल बनाती है ना, वो सब पढ़ना है आपको। So in this portion is about how to make the governance process ethical. और उसके साथ साथ आपको कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी पता होना चाहिए, क्योंकि कॉर्पोरेट गवर्नेंस का ही पार्ट है सीएसआर, जो कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी है, और यही कॉर्पोरेट जो वर्ल्ड है उसको क्या बनाता है, एथिकल बनाता है, कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी, कि कॉर्पोरेट्स की सोसाइटी के प्रति भी कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी है, उसके बाद अगर कोई रिसेंट कोई फ्रॉड हुआ है कॉर्पोरेट में, ठीक है, कॉर्पोरेट वर्ल्ड में, तो उसको भी आपको पता होना चाहिए कि वो कितना अनएथिकल है या है कि नहीं है, कैसे अनएथिकल है वो। उसके बाद है प्रोबिटी इन गवर्नेंस, ये आपकी लास्ट यूनिट है प्रोबिटी इन गवर्नेंस, ठीक है। तो गवर्नेंस के अंदर प्रोबिटी के जो डिफरेंट कॉन्सेप्ट है वो आपको बताना चाहिए। तो कंसेप्ट ऑफ पब्लिक सर्विस, ठीक है, philosophical basis of governance and probity, क्या फिलोसफिकल बेसिस इनका, information sharing and transparency in government, right to information, code of ethics, code of conduct, इन सब के बारे में आपको बताना चाहिए। ये सब आपकी प्रोबिटी लेके आएंगे गवर्नेंस में। Citizen charters, work culture, quality of service delivery, utilization of public fund, कैसे पब्लिक फंड को यूटिलाइज करेगी, बेस्ट यूटिलाइज हो उसका, ठीक है। चैलेंजेस ऑफ करप्शन, करप्शन के क्या क्या चैलेंजेस है। इसमें देखो आप different types of work culture ही पढ़ सकते हो। कोई वर्क कल्चर बहुत डिसिप्लिन होता है उसमें, कोई वर्क कल्चर होता है तो उसमें काफ़ी लीनियंसी होती है। तो इनके क्या क्या मेरिट्स डीमेरिट्स हैं, इनको एनालाइज करना है आपको। फिर आपको डिफरेंस पता होना चाहिए कोड ऑफ ETHICS और कोड ऑफ कंडक्ट में क्या डिफरेंस है। फिर जो आरटीआई एक्ट है उसको आप अच्छे से एनालाइज करो, ठीक है। और इसमें आप ये भी देख सकते हैं कि क्या क्या रिफॉर्म्स गवर्नमेंट या हम पर्सनल लेवल पे लेके आ सकते हैं करप्शन को कम करने के लिए। और टेंथ जो है वो आपका case studies on the above issue. तो जितने भी आप देखोगे जो यूनिट्स थी इनके बेसिस पे आपकी केस स्टडी पूछी जाती है। ETHICS के पेपर में आप देखोगे लगभग वन ट्वेंटी टू फिफ्टी मार्क्स का पेपर है, तो उसमें वन ट्वेंटी फाइव से वन थर्टी मार्क्स जो है आपके CASE STUDIES में आते हैं। तो CASE STUDIES में आपको एक केस स्टडी दी होगी, उसमें आपसे सॉल्यूशन पूछा होगा कि आप उसमें क्या सजेस्ट करेंगे या सॉल्यूशन क्या होगा। तो ये आपका लगभग हाफ पेपर केस स्टडी से कवर होता है। तो केस स्टडी की भी आप अच्छे से प्रैक्टिस करें। अब ये आपके टिप टिप में मैं आपको बता रहा हूँ कि जो आपका syllabus है इसको आप कैसे याद कर सकते हो अपने माइंड में, ठीक है। तो आप ये मान लो कि पर्सन है, तो बंदा एक पर्सन वो क्या करता है स्टार्टिंग में ETHICS और मोरालिटी और वैल्यूज़, ठीक है। तो कोई भी बंदा स्टार्टिंग में अपने ETHICS सीखता है, मोरालिटी सीखता है, ठीक है, और वैल्यूज़ सीखता है। और वो कहाँ से सीखता है? लीडर से सीखता है, रिफॉर्मर से सीखता है और एडमिनिस्ट्रेटर से सीखता है। उसके साथ साथ फैमिली, सोसाइटी और एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन का भी काफ़ी रोल होता है उसको एथिकल वैल्यू सिखाने में। तो पहला आपका हो गया ETHICS, मोरालिटी, वैल्यू, ये भी आपकी यूनिट है, ठीक है। फिर लीडर्स और रिफॉर्मर्स से आपने क्या सीखा, वो भी आपकी यूनिट थी एक। उसके बाद उसके अलावा रोल ऑफ सोसाइटी, फैमिली और एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन भी होता है आपको एथिकल वैल्यू सिखाने में। तो ये तीन यूनिट हो गई आपकी। उसके बाद क्या होगा, जब आपने इतनी वैल्यूज़ ले ली, ठीक है, तो उसके बाद this led to the formation of attitude. जो वैल्यूज ने ली उसी से उसका ATTITUDE बनेगा कि कैसी वैल्यूज ने ली है, तो वैसे ही उसका ATTITUDE बनेगा और वैसा ही उसका APTITUDE बनेगा, ठीक है। और जैसे फिर उसका ATTITUDE और APTITUDE मान लो अच्छा बन गया है, ठीक है, एक पर्टिकुलर लाइन में गुड वैल्यूज ने सीखी है, तो वो बंदा क्या होगा, एक इमोशनली इंटेलिजेंट भी हो जाएगा। तो पहला आपका क्या हो गया, ETHICS वैल्यूज सीखी, किससे सीखी, लीडर से सीखी, और साथ में फैमिली और सोसाइटी का भी रोल था। उसके बाद उसका ATTITUDE और APTITUDE बना, ठीक है, उससे वो EMOTIONAL INTELLIGENT हो गया। तो यहाँ तक स्टोरी आपको याद होगी सारी यूनिट्स। उसके बाद क्या हुआ, जैसे वो बंदा बड़ा हुआ तो EMOTIONAL INTELLIGENCE होने का उसने बाद में अपनी लाइफ में कॉन्ट्रीब्यूशंस, उस लाइफ में कंट्रीब्यूट किया किसने, मॉरल थिंकर्स और फिलोसफर्स ने। उसने भी उसको काफ़ी चीज़ें सिखाई, यानी कि जो मॉरल थिंकर्स हैं और जो फिलोसफर्स हैं उन्होंने भी उसको काफ़ी चीज़ें उसकी लाइफ में कंट्रीब्यूट की और उसको मोर और एथिकल बनाया। तो जब उसको इतना एथिकल बन गया, इतनी चीज़ें उसने सीखी हैं, तो उसके बाद उसने क्या किया, सिविल सर्विस ज्वाइन की और वही वैल्यूज़ और ETHICS वो CIVIL SERVICES में लेके आया, ठीक है। तो इसके बाद क्या आएगा आपका, values and ethics to the civil services. उसके बाद जब वो वैल्यूज़ और ETHICS सिविल सर्विस में लेके आया तो उससे क्या हुआ, जो गवर्नमेंट के अंदर, क्योंकि गवर्नमेंट का पार्ट है, गवर्नमेंट के अंदर क्या आई, प्रॉबिटी आई। तो ये ऐसे अगर आप याद करोगे तो आपका पूरा syllabus इससे याद हो गया आपको। ठीक है दोस्तों, इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक ज़रूर करें और अपने बाकी दोस्तों के साथ शेयर करें ताकि उन्हें भी जो पेपर 1, पेपर 2, पेपर 3 और पेपर 4 है MAINS का, उनका syllabus उन्हें भी याद हो जाए, ठीक है। और आपको वीडियोस अच्छी लगी तो इसे चैनल।